हेलो फ्रेंड्स आज अम आपको रुमाल बनाना सिखाएंगे। सबसे बहले हमें रुमाल बनाने के लिए एक न्यूश्पेपर एक इंची टेप एक कैची और एक चौक निसान लगाने के लिए। अब देखिए सबसे पहले निउस पेपर को निउस पेपर को निशान लगाने के लिए निउस पेपर को ऐसे ही सिंगल करेंगे इसके बाद विम्यापर स्कुएर साइब में 11 गयारा इंच का निशान लगाएंगे 11 इंच काम यहां से लगाया 11 इंच काम यहां से लगाएंगे स्क्वेर साइज में काटेंगे इसको ठीक है 11 इंच काम यहां से लगाया है 11 इंच काम यहां से लगाएंगे 11 इंच काम यहां से लगाएंगे 11 इंच काम यहां से लगाएंगे में जैसे स्क्वायर होता है फोर साइड इक्वल्स होती है ऐसे हम इसमें भी इक्वली 11 11 इंच का निशान लगाना है अब हम इसके कटिंग करेंगी इसको चारग्रप से जॉप निशान लगाया उसके उपर काटीजिए निधियान रखेगा इसाम के ऊपर ही काटीएगा इसके आगे मज जाएगा पहले हम ऐसी रफ काट रेस को क्यूंकि अगर पहले कपड़े पर काटेंगे तो हमारा कप्रा खराब ही हो सकता है इसलिए पहल स्क्वार साइज कट चुका है अब हम काटने के बाद चैक करेंगे कि हमारा बराबर साइज कटा है या नहीं देखिए 11-11 इंच का है चारो साइज 11-11 इंच की है नहीं से भी 11 इंच का है अब हमनी हमारा रुमाल न्यूस्प्रेपर पे काट चुका है अब हम से कपड़े पे काटेंगे जैसे हमने न्यूस्प्रेपर पे काटा है ऐसे हम इसको कपड़े पी निशान लगाएंगे जैसे हमने 11-11 इंच का एक स्क्वेर बनाया था ऐसे हम इस पर भी करेंगे 11 इंच का निशान लगाएंगे इदर से 11 इंच का इदर से लगाएंगे आपको दियान रखना है 11 इंच से पालतू नहीं होना चाहिए वर्णा मरा रुमाल जोटा बड़ा हो सकता है इससे वो दिखने में और लगेगा देखिए ये 11 इंच का हमने इदर से लगाया है दियान रखिएगा निशान एकदम परफेक्ट होना जाएए देखिए 11 इंच का हम इदर से लगा चुके जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा हो वार्निकल लेगा करता है कपड़े पे काटने से पहले निशान को एक दुबार च चुका है देखिए हम दुबारा चेक करें निशान को हमने कैसे लगाया है आप अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे देखिए यह हमारी कटिंग हो चुके है यह मैं इसको काटने कपड़े को एक हास साइट से दबारी जीगा ताकि यह दर दर ना जाए देखिए यह कट चुका हम इसको जो निशान में लगा है उसी के ऊपर काटेंगे दियान लखिएगा कि हमारी कैची